भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज और भारत ऑस्ट्रेलियाई दोस्ती के 75 साल गुरुवार को मोटेरा में होने वाले टेस्ट मैच के पहले घंटे में इसी पर ध्यान रहेगा। दोनों प्रधानमंत्री इस गलियारे से गुजरकर वॉल ऑफ फेम का उद्घाटन करेंगे और कमेंट्री पर भी अपने हाथ आजमाएँगे। उम्मीद है कि स्टेडियम एक लाख दर्शकों से भर जाएगा। तीन हज़ार से ज़्यादा पुलिसकर्मी कई स्तर का सुरक्षा पहरा देंगे। दोनों टीमें प्रधानमंत्रियों से मिलने के लिए भी बेताब हैं।
It's obviously a, a big day for, for India here and, and Australia with the Prime Minister as well.
भारत और ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के लिए भी बड़ा दिन है।
So, um, yeah, for us, we'll, we'll get the formalities out of the way, and then when that's done, it's, it's about focusing um, on on our game.
हम औपचारिकताओं पर पूरा ध्यान देंगे और फिर बात हमारे खेल पर फोकस करने की है।
The Prime Minister of both countries are coming.
दोनों देशों के प्रधानमंत्री आ रहे हैं और ये एक बेहद रोमांचक दिन होगा।
Obviously, it's an exciting time. Uh, but obviously for players, you know, we've got uh, job at hand.
लेकिन खिलाड़ियों के बारे में सोचें तो कैसे हमें खेल को बेहतर बनाना है, इस पर हमारा ध्यान होगा और अपने खेल को हमें बेहतर बनाना ही है ताकि इस टेस्ट मैच को हम जीत सकें।
So the talk is just around that and how we're going to come on top of this test match and uh, try and do everything that we can to win this test match.
ये मैच जीतकर भारत विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुँच जाएगा। अगर हारा तो उसकी किस्मत श्रीलंका के हाथों में होगी। स्टीव स्मिथ बताते हैं कि ये मुकाबला पिछले तीन टेस्ट से ज़्यादा लंबा खींचेगा।
Bowling first uh, has, has won all three games so far.
पहले गेंदबाजी करते हुए टीम ने अब तक तीनों मैच जीते हैं।
Um, probably got to be a brave man to win the toss and bowl, but um, I don't know, maybe there's something in it.
टॉस और गेंदबाजी जीतने के लिए एक बहादुर व्यक्ति आगे जाएगा। हमें बस अब आगे का इंतज़ार करना है।
Uh, we'll wait and see. Um, you know, if, if they water it again,
टॉस जो भी जीतेगा, उस कप्तान के लिए ये तय करना बहुत मुश्किल होगा कि बल्लेबाजी चुने या गेंदबाजी, क्योंकि अब तक हुए तीनों टेस्ट टॉस जीतने वाली टीम हार चुकी है।
No, it's something I really thought of. Uh, if you win the toss, uh, what what should we be doing?
यदि आप टॉस जीतते हैं तो आगे क्या करना है, इसके बारे में मैंने सोचा है। मुझे लगता है कि अब तक जो भी तीन परिणाम आए हैं, उनमें खिलाड़ियों ने टॉस हारना पसंद किया है।
Uh, so I guess the three results that have that has come, uh, you know, uh, the I mean the captains have preferred to lose the toss.
मैच के पहले दिन दोनों देशों के प्रधानमंत्री इस स्टेडियम में मौजूद होंगे। जाहिर सी बात यह है कि उन पर ज्यादा ध्यान होगा, लेकिन यहाँ के खेल प्रेमी नाराज नजर आ रहे हैं क्योंकि सिर्फ बीस हजार टिकटें उनको मिला है टिकटिंग पार्टनर के जरिए। अस्सी हजार टिकटें बीजेपी समर्थकों को दिया गया है। यानी कि डर इस बात की है जब अंदर एक रोमांचक मुकाबला चलेगा तो ज्यादातर सियासी लोग मौजूद होंगे और असली खेल प्रेमी रहेंगे बाहर। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम से कैमरा पर्सन जेवियर थॉमस के साथ Rica Roy, एनडीटीवी।